कुकु टीवी मा, मैं भी आपकी खाना बनाने में मदद करूँगी ओ, ये तो बहुत अच्छी बात है, तुम क्या करना चाहूगी? मैं इन सबजियों को काट सकती हूँ ओ, कैसे? असान है, मुझे बस एक बड़ा सा चाकू दे दीजिये और मैं इसे काट दूँगी ये इतना असान नहीं है साशा क्यों? आप भी तो चाकू से ही करती है ना, मैं भी यही करूँगी ठीक है, तब तो तुम ये कहानी सुनो, तब तुम्हे मेरा मतलब समझाएगा ये, कहानी सुरेंगे बहुत पहले एक जंगल में एक शेर रहता था, वो जंगल का राजा था अब वहाँ का प्रधान मंत्री बूढ़ा हो रहा था, और अब एक नए प्रधान मंत्री को चुनने का वक्त आ गया था मैं किस तरह एक नए प्रदानमंत्री को चुनू? मैं समझ गया, मैं उनकी परीक्षा लूँगा अगले ही दिन शेर परीक्षा लेने को तयार हो गया अब मैं ये कुलहारी यही रग देता हूं और जाडियों में छुब जाता हूं और जल्द ही मुझे अच्छा कैंडिडेट प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट के लिए मिल जाएगा ये क्या है? बहुत चमकदार है लगता है कि ये कोई नया खिलोना है मेरी पूच, मेरी पूच, ये कोई खिलोना नहीं है ये तो खदर्राक राक्षिस है अब ये क्या है? समझ गया एक मनुष्य का हतियार इसे तो मैंने पहले भी देखा है क्या किस्मत है? अगर मैं ऐसे ले जाओ मैं सबसे ताखतवर बन जाओंगा मैं समझ गया हूँ मैं ऐसे ले जाओंगा और जाकर गाओ के सारे किसानों को मार दूँगा तब उनके सारी मुर्गिया मेरी हो जाएंगी यह खतरनाक सी दिखने वाली चीज़ क्या है? मैं समझ किया यह हतियार बहुत काम आज सकता है वहां आगे पेड की टहनियों ने पूरा रास्ता रोक रखा है जानवरों का वहां से निकलना मुश्किल हो रहा है इस कुलहरी का इस्तिमाल करके मैं पेड की टहनियों काट दूँगा और रास्ता साफ कर दूँगा अब सारे जानवर ये रास्ता इस्तिमाल कर पाएंगे क्या तुम बता सकते हो बच्चों? के कौन प्रधान मंत्री बना होगा? मैं बताती हूँ! मैं बताती हूँ! बैल! हाँ, कुलहारी इस कहानी में शक्ती है बंदर को पता नहीं था के कैसे इस्तेमाल करें और लोमडी गलत कामों के लिए इस्तेमाल करना चाहती थी सिर्फ बैल ने इसका इस्तेमाल सब की भलाई के लिए किया एक लीडर ऐसा ही होना चाहिए जो दूसरों की भलाई के लिए अपनी ताकत इस्तेमाल करे कितनी अच्छी कहानी थी मा तो इसका मतलब है कि किसी चीज के इस्तेमाल से पहले हमें उसके बारे में पता होना चाहिए नहीं तो तुम भी बंदर की तरह हो जाओगे हाई मैं हूँ शाइनी अगर आप मुझे ऐसे ही देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर शेयर करें और हाँ इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूले कुकु टीवी